विल्कम टो ओपुस किचन आज का रेसीपी टेस्टी गोवी मेथी की सब्ज मेरा वीडियो हिल्पूल लगा तो लाइक शेयर कॉट किजिए और सुस्क्राइब करना ना भूले गोवी वेथी की सब्जी बनाने के लिए एक बड़ा साइज पोवी को छोटा टुगड़ा में काटके राखा एक ब्लांच मेतित पत्ता को धोके क्लीन करके राखा एक उनियान बड़ी चॉप करके राखा एक चम्मच जींजर गयली पेस्ट एक टॉमिटो प्यूरी बनाके अब थोड़ा सा ड्राइ मसाला यूज करों की कड़ा में दो चम्मच पल गरम हो गया अब जो फ्लावर क्लीन करके रखा था आट कर देती हूं और फ्राइ कर लेती हूं पूड़ा सा पल के नमक अब रहता है और टी इस से पिए हाए प्ल्री पाउड़ा से देएł कुल्यातबर बुरियाट की तरह से प्राइब हो गया हल्कालका सा ब्राउन स्कॉट भी आगया तो इस प्लेट में निकर लेकिए लावर प्लेट में निकर लिया जो आयल बच्चा है उसमें सब्जी बनाऊंगी हिंग गिया एक रेड चिली और एक तेज पत्ता और आधा चमन चीरा पहले फोर्डी को आची तरह से ल्च प्राइब कर देखें से 50 अब जींजर कर लिया और टीटी है चुक्त हो फिलकी खुड़ को भी नियुक्त हो गी नियुक्त होड़ी और देपास होगोह, को अची तरह से प्राइप लेकी हुँ अब दा का अची अची तरह से प्राइप हो गया अब ड्यमसला याट करूँगी हल्दी पौडर पाउडर, रेड चिली पाउडर, घनिया जीरा पाउडर, सारे ट्राइ मसाला लोग फ्लेम में एक में अच्छी तरसे मिक्स करके आट कर लेती हूँ, अभी जो ट्मेटो को पीउरी बना के रखागा, वो भी आट कर लेती हूँ, तो ट्राइ मसाला जलेगा भी नहीं और साइड इयावल लीज होने तक, अच्छी तरसे सापया को फ्राइ कर लेती हूँ, सारे मसाला अच्छी तरसे नगा होकी, साइड इयावल रीड एक मेथी को क्लीन करके रखा था, और मसला के सब मिक्स करके मेथी को कूप कर लेँए, इसे 5 मिनिट छोड़ देती हूँ तो अची तरह से मेथी कुट हो जाएगा बहुत ही तरह से सारे मसला के साथ मेथी कुट हो गया अब थोड़ा सा पानी आड़ करूंगी और सारे मसला के साथ अची तरह से मिक्स कर लूगी अब यह आड़ करूंगी जो फ्राइक करके वही को रखा था और बॉल होने के लिए छोड़ देऊंगी चितर से मिक्स कर लिया अब लिल डगा के और 5 मिनिट को करूंगी एथी गभी की सब्सक्राइब अलमस्ट बनी गया अब लास्ट को एड़ करूंगी गरम मसला अच्छी तरस्ट मिक्स कर लेती हो गस बंद करके डीशा उट कर लेती हो बहुत ही अच्छा। गोवी मेथी का सबजी बन गया टेस्टी गोवी मेथी की सबजी बनके रेडी हो गया एर रोटी पारटा के साथ बहुत अच्छा लगदाए वह जुरूर ट्राइ कीजिए और आप लोग के एक्सपिरियंस मेरे सरस्यार कीजिए मेरा वीडियो हेलपूल लगा तो लाइक कीज कीजिए और सब्सक्राइब करने ना भूले फिर मिलते एक न्यू रेसिपिक के साथ तब तक के लिए बाई थैंक्स पर वाचिंग अ